Hello friends, welcome back again. So दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको lactic acid के बारे में बताऊंगा कि ह्यूमन बॉडी और एक स्पोर्ट पर्सन बॉडी में lactic acid का क्या रोल है, इसके ज़्यादा होने पर या इसके कम होने पर क्या एडवांटेज और क्या डिसएडवांटेज हो सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाला है, तो आप वीडियो पे लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। lactic acid हमारे पूरे बॉडी को वर्किंग कराने में हेल्प करता है। lactic acid सेल्स, टिश्यूज और ऑर्गन्स के वर्किंग में एक इम्पॉर्टेंट रोल अदा करता है। lactic acid के बॉडी में थ्री मेन यूजेस हैं, जिसमें पहला है ये माइटोकॉन्ड्रिया के लिए एनर्जी सोर्स का काम करता है। सेकंड है ये ग्लूकोज के प्रोडक्शन में हेल्प करता है और थर्ड है ये मॉलिक्यूल के सिग्नलिंग में भी हेल्प करता है। एक्सरसाइजेस के दौरान lactic acid का रोल क्या है? lactic acid एक्सरसाइजेस के दौरान एक इंपॉर्टेंट फ्यूल सोर्स का काम करता है, बट मसल सोरनेस और मसल बर्निंग सेंसेशन में इसका कोई भी रोल नहीं है, क्योंकि मसल सोरनेस एक्सरसाइजेस के दौरान मसल के माइक्रो डैमेज होने के वजह से होता है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि lactic acid कैसे प्रोड्यूस होता है। बायोकेमिस्ट्री और फिजियोलॉजी में ज़्यादा डीप न जाते हुए इसको हम आसानी से समझने की कोशिश करते हैं। आपका शरीर आपके मसल में ग्लाइकोलाइसिस नामक एक प्रक्रिया से फ्यूल देता है, जिसमें यह ग्लूकोज को तोड़ता है और एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट प्रोड्यूस करता है। हमारे मसल सेल एटीपी को एज अ फ्यूल की तरह यूज करते हैं, बट ग्लाइकोलाइसिस के दौरान एटीपी का जनरेट होना ऑक्सीजन के ऊपर डिपेंड करता है। इसीलिए हैवी वर्कआउट या हाई इंटेंसिटी एनारोबिक एक्सरसाइजेस करने पर बॉडी में हाई एटीपी की डिमांड होती है, जो कि ऑक्सीजन के कम लेवल की वजह से ये डिमांड पूरा नहीं हो पाता। इसके परिणाम स्वरूप ब्लड फ्लो में लैक्टेट का लेवल हाई हो जाता है। lactic acid का ब्लड में ज़्यादा फ्लो होने से क्या हो सकता है, ये मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। lactic acid के प्रोड्यूस होने के बाद अगर उसको क्विकली बॉडी से रिमूव नहीं किया गया तो उससे कुछ मेजर हेल्थ इश्यूज भी हो सकते हैं, जैसे heart failure, infection, shock, diabetes, liver damage और डिजीज, किडनी डिजीज और फेलियर या सेप्सिस भी हो सकता है। आपको इससे बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब मैं आपको इसका ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ। जब आप हैवी वर्कआउट के बाद रेस्ट लेते हैं तो आपकी बॉडी ब्लड में बढ़े हुए lactic acid को कम करने का काम करती है। अगर आप हेल्थी हैं तो आपको lactic acid को कम करने के लिए कोई स्पेशल चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके बॉडी में कुछ ऐसे मैकेनिज्म है जो कि lactic acid को सेल्फ ही कम कर सकते हैं। बेसिकली आपके लिए एक एडवाइस है कि आप अपने आप को एक्सरसाइजेस के दौरान हाइड्रेट रखें और रिकवरी पीरियड, जैसे किसी सेट के बीच में या सेट के दौरान आप डीप ब्रीथ लें, जिससे कि आपके ब्लड में ऑक्सीजन का फ्लो बढ़ सके, जो कि आपके बॉडी में बढ़े हुए lactic acid को कम कर सके। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आप थोड़े से वर्कआउट में या थोड़ा सा भी चलने फिरने में बहुत ज़्यादा थकावट फील करते हैं तो इस कंडीशन में आप डॉक्टर से कंसल्ट करें, जो आपको सही मेडिसिन देके आपके बॉडी में बढ़े हुए lactic acid को कम करने में हेल्प करेंगे।
सो आई थिंक फ्रेंड्स आपको इस वीडियो से बहुत सारे न्यू इन्फॉर्मेशन मिले होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट किसी इंटरेस्टिंग वीडियो पर। तब तक आप अपना ध्यान रखें और सेफ रहें।